दिलजीत दसांज ने अपनी ओन वाली आलबम घोस्ट बारे दिती स्पेशल इन्फोरमेशन ज्री हाँ हाली देविच दिलजीत दसांज ने एक स्टोरी शेर कीती अपने इंस्टरग्राम हैंडल ते जिसनों वे के पता लगदा है कि उन्हे ओनवारी आलबम घोस्ट दे विचे किन्ने गाने होन वाले ने स्टोरी दे विच जो तस्वीर दिलजीत दसांज ने सांज दे नाल दिलजीत दसांज दे विचे बैठे हो ए नजर आ रहे ने तीक बोर्ड लगया हुया जिस दे अल्बम लिख्या है ती 18 सॉंग्स दी लिस्ट है जड़ी ओ सांजी कीती गई है लेकिन नेम्स रिबील नहीं कीती गए ती नाल दी नाल ओना कैप्शन दे विच लिख्या है 18 ready 3 to go यानि के टोटल घोस्ट अल्बम दे विच इकी गाने होन वाले ने जिना दे विचो 18 गाने हो चुके ने ready ती 3 गाने ready करने हले बाकी ने जिस दे उते work दिलजी दुसांज दे वलो कीता जा रहे है ती एस स्टोरी नो उनाने अपने फैंस दे नाल अपने फॉल्लोर्स दे ना बास्ते देस दिये के दिलजी दुसांज सिर्फ अल्बम ही नहीं और वाले समय दे विच फिल्मा भी लैके और वाले ने जिमें कैसी जान देया कि हर साल दिलजी दुसांज एक अल्बम रिलीज कर देने ते मूवीज दे भी नाल दी नाल वर्क कर दे रहन देने असी और व सांजी करणगे करीना कपूर दे नाल उड़ाइश पंजाब ने करीज़ कर दादगे करीना कपूर देनाल काम करणगे सुदास्दें कि ओनवाड़ समय दे वेच ऊनदी दा क्रीज़ फिल्म तो इलावा चमकिला दी बायोपिक वी ऊनवाड़ी है जी हां गायक अमर सिंग चमकिला दी बायोपिक दिविच उना ने मेन लीड ने बाया याने की अमर चमकिला दा किरदार दिलजी दुसांज ने प्ले कीता है जिस विच अमर जोध दा किरदार प्ले कीता है परिनीती चोपडा ने ते दिलजी दुसांज दे परिनीती चोपडा दी ज सेक्षिन जो दस सक दियो उना दी और वाड़ी अल्बम घोस्ट वास्ते के ने एकसाइटेड हो एवी दसना बिलकुल न पुलना सो फिल हाल दे लिए इस वीडियो अपडेट दे विच बासे नाई पॉलिवुड ते एंटर्टेइन्मेंट इंडस्ट्री नाल जुड़िया हो या लेटेस्ट अपडेट वीडियो ते इंट्रव्यूस लिए तसी जुड़े रहो देसी चैनल देनाल तनवाद